बालक का जनम होते ही एक गरीब होता है और एक दन्वान ऐसा क्यों अगर सच में हैं तो कहां छिपा बठा है हमारा बगवान दोस्तो बहुत से लोगों के मन में शंका है कि बगवान होते हैं कि नहीं अगर हैं तो कहां हैं दोस्तो पावर स्टेशन पर एक एलेक्रिशन लाइन ठीक करने के लिए पोल पर चड़ जाता है और एलेक्रिसिटी में हाई वोल्टेज पावर होता है और लाइन ठीक करते करते उसका औजार नीचे गिर जाता है और उसे लेने के लिए फटा फटो नीचे उतरता है और उसी देखकर हैरान होता है, कि क्या हो गया, कौन है उसे बचाने वाला, वो था भगवान, उसे हाद चोड़ कर बोलता है, भगवान तूने तो हाद मुझे बचा लिया, नहीं तो मैं गया था, यह है पावर भगवान की. अरे आप अपना घर, फैक्टरी या दुकान नहीं कंट्रोल कर सकते हैं और उसने पूरी दुनिया को कंट्रोल किया हुआ है आपकी बॉडी एक कॉडलेस चार्जिंग से चल रही है आपको चार्ज करने की जुरूत नहीं पड़ती है आप रात को सोते हो, आपकी बॉडी चार्ज हो जाती है कौन करता है? सूची जरा कोई पावर है जो आपको चार्ज कर रही है, सोते हुए कहीं जाने की जुरूत नहीं, कोई प्लग लगाने की जुरूत नहीं आप चार्ज हो जाते हो अरे क्या कमाल की चीज़ है, इश्वर ने करेला बनाया कडवा, उसमें कोई कोड़तन तो नहीं डाली, वहीं पर एक मेंगो, क्या मीठा फल होता है, उसमें कोई शुगर डाली है क्या, अपने आप, कौन डालता है उसमें शुगर, आप तो नहीं जाके डालते हैं, पावर, पावर है, उसके काम में कोई गलती की गुझाइश नहीं होती, वहीं पर करेला उखता है, वहीं पर आम उखते हैं, वहीं खेती में आलू उखते हैं, वहीं पर सब्जी उखती है, दोस्तों आपकी बॉड़ी का विकास आपने नहीं करना, अपने आप होता है, कौन करता है, इश्वर, पर उसने एक चीज आपके उपर छोड़ी हुई है, आपके दिमाग का विकास, वो आपने करना है। हम औक्सिजन लेते हैं, हमें दिखाई नहीं देते, कहां हैं। इसी तरह हमें बगवान भी दिखाई नहीं देते, कहां हैं। आसपास है, हर जगा में, हर कन में है, ईश्वर. क्या अरेंजमेंट है दोस्तों? ईश्वर का, आप पैदा होते हो, तो आपके लिए दर्ती पर उसने अरेंज किया हुआ है, दो इनसानों को आपके लिए रखा हुआ है कि आपकी देखबाल करेंगे और आपको पालेंगे कौन है? माँ और बाप देखिए आपका अर्रेज्जमेंट वो वहीं से करके बेज़ता है वो है बगवान दोस्तो जिसके काम में गलती की कोई गुझाश नहीं जो पल-पल बचाता है आपकी जान वही तो है हमारा बगवान